वेलकम, बहुत स्वागत है आपका। यदि आप घर का निर्माण करने जा रहे हैं तो वास्तु महत्वपूर्ण हो जाता है। वर्तमान समय में सभी लोग चाहते हैं कि वास्तु के अनुसार घर निर्मित हो। जैसा कि मैं इस प्लान को बना रहा हूँ, ये प्लान वास्तु के अनुसार निर्मित है। किस प्रकार से छोटे से जगह में सब कुछ।
इस नक्शे में आइए मैं दिशाएं मेंशन कर देता हूँ। ये इसका पूर्व दिशा, ये पूर्व मुखी घर है और ये एक सब्सक्राइबर के रिक्वायरमेंट के अनुसार बनाया गया है। उनके पास जो टोटल मेजरमेंट में जगह थी, उन्होंने कहा कि 25 और 35 है, मतलब यहाँ से यहाँ तक इसकी जो है 35 मैं इसमें मेजर मेजरमेंट कर देता हूँ। ये 35 फीट है मात्र, यहाँ से यहाँ तक 35 फीट, 35 फीट, और यहाँ से यहाँ तक उनके पास 25 फीट था, 25 फीट था। ये पूर्व है तो आपको ये दिशा हो जाती है पश्चिम, जिसे हम वेस्ट कहते हैं, ये पश्चिम दिशा है। आपको यह नॉर्थ दिशा हो जाता है, ये नॉर्थ उत्तर दिशा है। ये मैं यहाँ हिंदी में भी एक जगह लिख देता हूँ, उत्तर है, ये पूर्व है, इधर में इनका रोड है, और ये आपको मिल जाती है दक्षिण दिशा। तो जगह कम होने के कारण इनकी रिक्वायरमेंट थी कि कहीं चारों तरफ बिल्कुल घेरा हुआ है तो स्पेस नहीं छोड़ना है। जब आप कहीं स्पेस नहीं छोड़ते हैं तो प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए आपको बहुत कुछ सोचना पड़ता है कि प्रॉपर वेंटिलेशन हम किस प्रकार से थे कि घर में लाइट प्रवेश करते हुए। ऐसे अब सिर्फ खुला स्थान पूर्व पड़ता है। आइए किस प्रकार से इसकी मेजरमेंट इत्यादि की गई है, हम इस पर बात करते हैं। पूर्व दिशा से ये जैसे प्रवेश करते हैं, यहाँ इनको जो है मुख्य डोर मिल जाता है। मुख्य डोर इन्हें जो है दो पल्ले का रखें तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये मुख्य डोर है, मैं मुख्य डोर में थोड़ी सी यहाँ एक दो स्टेप सीढ़ियाँ बना देता हूँ तो ये पकड़ में आएगा कि ये आपका डोर है। ये देखिए, मैं इसमें दो स्टेप की मैंने इसमें सीढ़ियाँ लगा दी तो ये लगेगा कि हाँ चलिए ये हो गया इनका मुख्य डोर, यहाँ से ये प्रवेश करते हैं। तो ये पूर्व है तो ये ईशान कोण में इनको बरामदा मिल जाता है, कोई गेस्ट वगैरह आते हैं बैठते हैं तो ये यहाँ पर बैठ के, या फिर आप चाहें तो पूजा घर का प्रयोग भी कर सकते हैं, ये आपकी इच्छा। इस प्रकार से इनको बना दिया गया है। अब चूंकि इसका गेट थोड़ा बड़ा और खुला रखा गया है कि चूंकि रोशनी की व्यवस्था इनको मुख्य रूप से पूर्व दिशा की ओर एक खिड़की एक बड़ा डोर रहेगा तो ये इनके हॉल में रोशनी प्रवेश करेगा। इसकी मेजरमेंट की बात कर लें तो ये इसकी चौड़ाई जो है हमें आठ फीट इसमें ली है, अधिक बड़ा नहीं लिया है हमने, आठ फीट लिया है। और इसकी जो है लंबाई हमने ली है चौदह फीट, यहाँ से यहाँ तक चौदह फीट, ये काफ़ी बड़ा है। आठ गुना चौदह का बरामदा आपको काफ़ी बड़ा स्पेसियस हो जाता है। तो ये आठ गुना चौदह यहाँ तक का आपके मेजरमेंट ये बरामदा, आप चाहे तो इसमें चेयर लगा सकते हैं, सोफा लगा सकते हैं, एक आप बेड भी यहाँ से आठ फीट है तो काफ़ी होता है, साढ़े छः फीट की बेड आते हैं, आप यहाँ लगा सकते हैं, ये आपके लिए है। आप जब अंदर प्रवेश करते हैं तो आपको एक अच्छा खासा स्पेसियस हॉल मिल जाता है, इसके पर विशेष ध्यान दिया गया है। तो हॉल आपको मिल जाए। हॉल की जब यहाँ से यहाँ तक बात करें तो हम इसकी चौड़ाई जो है लगभग ग्यारह फीट रखी गई है और लंबाई हम यहाँ से यहाँ तक, चूँकि सीढ़ी का भी स्पेस इसमें ऐड हो जाता है तो आपके पास काफ़ी स्पेस इसमें जगह मिलता है। आप इस प्रकार से बात करें तो ये ग्यारह गुना चौदह ही निकल के आता है, लेकिन सीढ़ी वगैरह का आप स्पेस जोड़िएगा तो आपके पास स्क्वायर एरिया अधिक मिलेगा, चूँकि सीढ़ी तो ऊपर चली जाती है, नीचे खुला रह जाता है।
ये हॉल मिल जाता है आपको। अग्निकोण में इसमें रसोई दे दी गई है। वास्तु का रूल कहता है कि रसोई की व्यवस्था आप अग्निकोण में करें तो सर्वाधिक उपयुक्त होगा। तो ये अग्निकोण में इसे हमने रसोई दे दिया है। इसकी मेजरमेंट में लिख दूं तो ये रसोई घर अच्छा खासा स्पेसियस और बड़ा है, ये छोटा नहीं रखा गया है। ये नौ बाय नौ में आपको मिल जाता है। एक बड़ा साइज का रसोई घर आपको मिल गया यहाँ पर। ये रसोई घर हो गया। आप रसोई घर के बाद आपको ठीक सीढ़ी दे दी गई है। सीढ़ी की मैं मेजरमेंट की बात करूँ तो सीढ़ी की चौड़ाई जो है यहाँ दस फीट है। दस चौड़ाई दस, चूँकि राउंड शेप में थोड़ा सा सीढ़ी है, मतलब ये स्क्वायर ही है लेकिन राउंड होकर सीढ़ी यहाँ पर ऊपर जाना है। मैं इसमें कुछ स्टेप मेंशन कर देता हूँ तो ये लगेगा कि ये हमारी सीढ़ी है। हालांकि सीढ़ी की हमने पूरी डिजाइन नहीं बनाई है, लेकिन यहाँ पर आपको सीढ़ी देना है। इस प्रकार से आप यहाँ पर सीढ़ी दे सकते हैं। चूँकि आप घर के अंदर में जब सीढ़ी देते हैं तो सीढ़ी की एक खूबसूरती भी आपके घर के अंदर की डेकोरेटिंग को बढ़ाता है। तो ये जब ये घूम के आप ऊपर जाते हैं तो इस प्रकार से ये सीढ़ी दे दी गई है। इस प्रकार से सीढ़ी आप ऊपर जाते हैं। यहाँ एक दक्षिण दिशा में एक फीट अंदर जाके आपको एक वेंटिलेशन आपको खुद छोड़ना है, अपना स्पेस छोड़ना है, क्योंकि आपको साइड में कहीं स्पेस नहीं है। तो सीढ़ी है, सीढ़ी ये चौड़ाई दस फीट है। इस प्रकार से इसकी मेजरमेंट, यही चौड़ाई आपकी साढ़े नौ फीट है, उसके अनुसार इसे एडजस्ट। आपको नैऋत्य कोण में बिल्कुल जो है पश्चिम और दक्षिण के, ये साउथ है, पश्चिम और दक्षिण के कॉर्नर में आपको रूम मिल जाता है। अब इस रूम में वेंटिलेशन के लिए एक स्पेस छोड़ा गया है यहाँ पर। ये स्पेस अच्छा खासा बड़ा सा स्पेस छोड़ा है हमने। इस स्पेस की बात कर ले तो ये चार फीट है, यहाँ से यहाँ तक चार फीट है, यहाँ से यहाँ तक चार फीट रखी गई है और यहाँ से यहाँ तक चार, सोलह स्क्वायर फीट का हमने यहाँ पर जगह छोड़ा है। इसमें तीन वेंटिलेशन होगा। एक वेंटिलेशन आपके इस रूम में होगा। रूम की मैं मेजरमेंट लिख दूँ, ये नौ पॉइंट फाइव साढ़े नौ फीट गुना चौदह फीट का एक बड़ा साइज का रूम बनाया है। मैं इस रूम में ये सिंगल डोर लगा दिया, मैंने डोर कहीं नहीं लगाया था। चलिए मैं यहाँ डोर लगा देता हूँ। मैंने यहाँ डोर लगा दिया। चलिए यहाँ भी हमने डोर लगा दिया। ये दरवाज़ा ये एक सब्सक्राइबर की है, उनके अनुसार था कि इस छोटा सा जगह में बना देना, हमें स्पेस नहीं छोड़ना है, तो बिना स्पेस छोड़े इसे उसी के अनुसार जो है एडजस्ट कर दिया गया है। आपको बिल्कुल सामने जो है ये शौचालय मिल जाता है। ये शौचालय जो है आपको मिल जाता है यहाँ पर आपके लिए। ये चलिए, ये मैंने शौचालय का यहाँ पे इसमें सिंबल मैं दे देता हूँ। ये शौचालय, शौचालय की जब मैं मेजरमेंट की बात करूँ तो ये भी काफ़ी स्पेसियस मिलता है। चार फीट इसकी चौड़ाई है और दस फीट लंबाई है। हालांकि आप इसे शौचालय बाथरूम दोनों अलग कर सकते हैं, तो बीच में एक डोर लगा दें तो आपको दोनों वास्तु के अनुरूप हो जाएगा। ये पश्चिम दिशा में शौचालय होना चाहिए वास्तु के रूल के अनुसार, और इसे पश्चिम दिशा में दी गई है। ये चार गुने दस में दी गई है। इसका वेंटिलेशन यहाँ है। अब इस रूम की बात करें तो ये रूम भी इतना फीट गुना चौदह फीट ये है, एक बड़ा साइज करो तो बिल्कुल वास्तु के अनुरूप इसे निर्माण किया गया है। इसके निर्माण में 80% वास्तु के रूल के पालन किया गया है। बहुत ही अच्छा नक्शा है। आपके पास 25 फीट और 35 फीट से मिलते जुलते कोई मेजरमेंट हो और पूर्व दिशा की हो तो आप इस मेजरमेंट को वहाँ पर सेट कर सकते हैं। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।